Good evening everyone, welcome to the class 24। स्वागत है आप सभी का इस बेहतरीन सेशन के अंदर, जहां पे आप मेरे साथ ऑलरेडी पांच सेशन कंप्लीट कर चुके हो। अगर आपने ह्यूमन आई से ये क्लास देखी है तो, और ये सारी क्लासेस, सारे क्वेश्चंस आपके रेलवे में जो पिछले क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं उनको तो हम कवर कर ही रहे हैं, साथ में किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक के जो मैक्सिमम 50 क्वेश्चन अच्छे वाले, भाई यहीं से क्वेश्चन आएगा। आप भारत देश का कोई भी एग्जाम दे लीजिए, चाहे आप एलडीसी, चाहे आप एमटीएस, चाहे आप यूपीएससी भी दे लीजिए दे लीजिए, आपको यही 50 क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछे जाएंगे। Statement based, match the following, किसी भी टॉपिक के मैं आपको बेस्ट 50 क्वेश्चंस करा रही हूँ। हालांकि पीडीएफ में आपको क्वेश्चंस की संख्या ज्यादा मिलेगी, क्योंकि पीडीएफ में आपको वो सब कुछ मिलेगा जो इस चैप्टर से रिलेट कर रहा है, चाहे वो क्वेश्चन किसी भी फॉर्म में, यानी कि एक क्वेश्चन चाहे चार मल्टीपल फॉर्म्स में भी पूछा होगा, चार तरीके से भी पूछा होगा, वो भी जो है ना वो आप लोगों के लिए आपका यहाँ पे अपडेट हो जाएगा, ठीक है, वो अपडेट हो जाएगा, ठीक है। आरपीएफ का नोटिफिकेशन आ गया है, लेकिन वो पहले वाला जो था वो गड़बड़ी था। रीजन ये था कि रीजन ये था कि आपका वो जो उसमें वैकेंसीज की डिटेल थी वो थोड़ी गलत थी, ठीक है। आरपीएफ का नोटिफिकेशन एक बार मैं चेक करवा लेती हूँ पूरा, जैसे भी है जो मेरे सामने एक नोटिफिकेशन आ जाएगा तो थोड़ा सा मुझे चीजें यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी। चलिए बाकी इस टॉपिक को ध्यान में रखते हुए आपका साइंस का टॉप 50 क्वेश्चन और आज का सेशन नंबर 6 है, नाम क्या है? Plant tissues. Plant tissues से पहले animal tissues मैं कल करा चुकी हूँ, तो जिनको भी plant tissue समझना है अच्छे से वो animal tissues को जरूर समझ लीजिए। आज के सेशन में आपको ज्यादा मुश्किल नहीं लगेगा, सिर्फ कुछ नाम है जो आपको रिवाइज करने हैं। उसके अलावा साइंस का टॉपिक वाइज एमसीक्यू ये सेशन आपका पूरा चलाएगा। Once we have completed the science, फिर इसी क्लास के अंदर हम जीके भी कंटिन्यू करेंगे जो आपके अलग अलग एग्जाम से रिलेटेड आने वाला है। अच्छा, कल आप लोगों के लिए एक स्पेशल सेशन है, साइंस के सारे बच्चे ध्यान में सुन लीजिए। जो हम डॉबनियर ट्रायड है, न्यूलैंड्स की पीरियोडिक टेबल है, ये एक ऐसा टॉपिक है जहां से मैक्सिमम क्वेश्चन आपका जो रेलवे है वो पूछता ही पूछता है। चाहे आप आरपीएफ का एग्जाम दे लीजिए, चाहे आप ग्रुप डी दे लीजिए, चाहे आपका एनटीपीसी का पेपर है, चाहे फिर एएलपी या फिर टेक्नीशियन या फिर जेई का पेपर है। एक ऐसा टॉपिक जो आपको करके अच्छे से जाना ही पड़ेगा, वो है आपका the periodic table. Periodic table की कल, यानी कि जब ये क्लास शुरू होगी आठ बजे वाली, तो वो सेशन आपका फिर से पचास क्वेश्चन का नहीं होगा, ये क्वेश्चन आपका दो सौ क्वेश्चन का होगा, जहाँ पे हम इसको वन शॉट में पूरा पीरियोडिक टेबल कवर करने वाले हैं। और अच्छी बात यह है कि इसी सेशन के अंदर आपको थ्योरी भी कवर हो जाएगी। तो क्लास चाहे आपकी ये चार घंटे की होगी, फोर आवर्स की ये क्लास होगी, तो दो सौ क्वेश्चन कवर करने हैं तो मुझे चार घंटे लगेंगे ही लगेंगे, लेकिन मुझे साथ में थ्योरी भी करानी है। तो ये आपकी एक अल्टीमेट क्लास है जो कल को होने वाली है। इसको जरूर से नोट कर लीजिए। जितने भी ग्रुप्स हैं आपके या जितने भी फ्रेंड्स हैं उनको शेयर कर दीजिए, क्योंकि कल हम पीरियोडिक टेबल पढ़ने वाले हैं शाम को आठ बजे, बराबर है। चलिए आज के सेशन को शुरू करने से पहले अगर आपको एक परसेंट भी लगता है कि इन क्वेश्चन से मेरा नहीं होगा क्योंकि मुझे तो थ्योरी कवर करनी है ना, तो फाउंडेशन बैच दो हज़ार चौबीस general science का आपका चलने लग रहा है, जिसमें हम अभी केमिस्ट्री का आज मैंने एसिड बेस वाला चैप्टर कंप्लीट कराया है, उसके बाद हम केमिस्ट्री के बाकी चैप्टर, फिर फिजिक्स, फिर biology को भी कवर करेंगे। So let's start with this. ये आप सेशन ज्वाइन कर सकते हो class24 एप्लीकेशन पे। आज के क्वेश्चन को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले आप याद रखिए, जैसे मैंने कल बताया कि tissues जिसे कहते हैं हम, ऊतक जिसे कहते हैं, ऊतक कहा जाता है, ये किसके द्वारा दिया गया था? जेवियर बिचिट। जेवियर बिचिट, इनका ईयर कहीं पे भी कंफर्म नहीं है, कई लोग नाइनटीन हंड्रेड के आसपास का ही टाइम बोलते हैं, लेकिन कई कई जगह आपको सेवनटीन सेंचुरी भी मिलेगा। जेवियर बिचिट को फादर ऑफ क्या बोलते हैं? हिस्टोलॉजी। हिस्टोलॉजी, जहाँ पे हिस्टो वर्ड ग्रीक है और ये tissues के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और लॉजी तो आपको पता ही है, अध्ययन के लिए कहा जाता है। तो अगर हम कहीं पे भी tissues का अध्ययन कर रहे हैं तो वो आपका क्या कहा जाता है? हिस्टोलॉजी कहा जाता है। हाँ जी, कल आपकी फोर आवर्स की क्लास तो मिनिमम होगी, बाकी जब पीरियोडिक टेबल पढ़ रहे होते हैं तो टाइम का देखो, मेरा मोटिव ये है कि आप एक सेशन के अंदर पूरा पीरियोडिक टेबल कंप्लीट कर लो, आपको पीरियोडिक टेबल के फिर पचास सेशन ढूंढना नहीं पड़े, एक ही जगह आपकी थ्योरी, एक ही जगह क्वेश्चन कंप्लीट हो जाए। Let's start at eight P M, फिर देखते हैं वो क्लास कितनी जाएगी। आपको बार बार हर जगह पढ़ने की ना जरूरत यहाँ पे पड़ेगी नहीं, ठीक है। चलो ये बात मैं आपको वैसे भी बता रही हूँ, सारे बच्चों को ज्वाइन भी करना है। पीरियोडिक टेबल याद रखो, आप आज भी अगर एएलपी का पेपर दे रहे हो और आप चार पांच महीने बाद आप ग्रुप डी का फॉर्म भी भरोगे या आप एनटीपीसी का फॉर्म भरोगे, सारे एग्जाम्स में जो है ना वो पीरियोडिक टेबल आती है। और अच्छी बात यह है कि मैं इसमें सारे प्रीवियस ईयर ही कराऊंगी, है ना, और थ्योरी भी कराऊंगी, ठीक है। ये बात, चार आर कहाँ से लाने हैं, कहीं से नहीं लाने, आपके घड़ी में आएंगे चार घंटे। आठ बजे शुरू करना है, अपना खाना आना आप तो पॉज करके आराम से खा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और मैं सात बजे के बाद खाना वैसे ही नहीं खाती हूँ, है ना, तो इसका मुझे एडवांटेज कुछ तो लेना चाहिए। I don't eat after seven P M. मेरा लास्ट मील जो होता है वो साढ़े छह, छह पे हो जाता है, मैक्सिमम सात बजे तक। जब मैं सात बजे की अपनी स्पेशल साइंस की क्लास शुरू करते हैं तो मैं खाना खा के आती हूँ, तो मुझे खाना खाने की जरूरत नहीं पड़ती है सात बजे के बाद। आप लोग अपना खाना देख के रखिएगा, राइट, ये वाला पूरा पार्ट। तो ये चीज याद रखिए भाई, कल का एक स्पेशल सेशन है, पर आज पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। जेवियर विचिट, ये हिस्टोलॉजी के अध्ययन के लिए, या फिर आपसे फादर ऑफ हिस्टोलॉजी पूछा जाएगा तो एक बार ध्यान रखिए कि यहाँ पे आपका जेवियर विचिट नाम याद रखना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं आपको ये यकीन दिलाती हूँ कि आप अपने साइंस के जितने भी आपके फेलो फ्रेंड्स हैं जो तैयारी भी कर रहे हैं, एक बार किसी को हिस्टोलॉजी का फादर पूछेगा तो कहाँ, मतलब पता नहीं होता लोगों को। आप जेवियर विचिट करके याद रखिए, ठीक है। चलिए, प्लांट tissues को जैसे हम animal tissues की तरह अगर डिवाइड करेंगे तो सबसे पहले जो plant tissues होते हैं, एक डर्मा वाला है ना, पहले आप इसको समझो। प्लांट टिश्यू को हम बेसिकली तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। डर्मल टिश्यू, डर्मल टिश्यू क्या होता है, जो पत्तियों के ऊपर की, जैसे हाइपोडर्मिस, हमारी स्किन है ना, हमारी त्वचा को हम डर्मिस कहते हैं, उसी तरीके से पौधे की भी जो त्वचा होती है ऊपर की, उसको डर्मल बोल दिया। दूसरे होते हैं ground tissue. Ground tissue, ground tissue जो प्लांट्स की बेसिक जो सिंपल परमानेंट tissues हैं उनको बना रहे हैं। और तीसरा यहाँ पे होता है वस्कुलर टिश्यू, यानी कि संवहन ऊतक, संवहन ऊतक। तो पौधे, किसी भी पौधे के अंदर ना ये तीन चीजें मौजूद होती हैं, डर्मल टिश्यू, ग्राउंड टिश्यू और वस्कुलर टिश्यू। देखो याद रखो, हमारी पृथ्वी, हमारे पौधे और हमारा जीवन रूल ऑफ थ्री पे चलता है। दिन में तीन पहर होते हैं, है ना, जब हम सुबह, दोपहर, शाम, ऐसी आप बोलोगे और आप साइंस को समझोगे ना तो साइंस में मैक्सिमम तीन चीजें होती हैं। मैटर कितने प्रकार का होता है? तीन, सॉलिड, लिक्विड, गैसेस, है ना। पृथ्वी, अग्नि और जल, ये तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। तो रूल ऑफ थ्री चलता है यहाँ पे, रूल ऑफ थ्री हर चीज के लिए, डर्मल टिश्यू, ग्राउंड टिश्यू और वस्कुलर टिश्यू। तो पहले तो याद रखिए कि जो पौधे के पौधे के tissues के जो प्रकार हैं, या आप पूरे पौधे को डिवाइड करोगे तो आपके पास तीन तरीके के बेसिक tissues आते हैं। लेकिन इन्हीं में से जब आप किसको, ग्राउंड टिश्यू को और वस्कुलर टिश्यू को डिफाइन करोगे तो हमारे पास आएंगे दो प्रकार के, यानी कि परमानेंट टिश्यू एक, जिनको हम कहते हैं स्थायी ऊतक, हिंदी वाले बच्चे आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, परमानेंट टिश्यू स्थायी ऊतक, और दूसरे मेरिस्टेमेटिक टिश्यू जिनको हम विभाज्योतक ऊतक कहते हैं, विभाज्योतक, विभाज्योतक ऊतक कहते हैं। क्या कहते हैं? विभाज्योतक ऊतक, ठीक है, विभाज्योतक ऊतक। तो परमानेंट टिश्यू स्थायी हो गया, मेरिस्टेमेटिक जो है वो विभाज्योतक ऊतक कहलाए। अब याद रखिए कि मैंने बीज बोया है ना, इसको ऐसे समझिए कि हमने मिट्टी के अंदर बीज गाड़ा। अब ये बीज जब थोड़ा सा छोटा सा पौधा मिट्टी के ऊपर से निकलने लगता है, मिट्टी को क्रॉस करके एक पत्ती पतली सी छोटी सी ऐसी प्यारी सी ऐसी डंडी निकलती है और उसमें से दो पत्तियां बाहर निकल के आती हैं जिनको आप लीफलेट कहते हो, वो बेसिकली मेरिस्टेमेटिक टिश्यू से बनती हैं।
ठीक है, एक बीज को जब आप पौधा बना रहे हो तो उस बीज में से जो जड़ें निकलेंगी, जो तना निकलेगा, वो आपका मेरिस्टेमेटिक यानी कि विभाज्योतक ऊतक है। इसको हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एपिकल जो सबसे ऊपर का है, शीर्ष जिसे हमने बोल दिया एपिकल, दूसरा हो गया इंटरकैलरी और तीसरा हो गया लेटरल। तो इन तीनों के इंपॉर्टेंस समझो। मेरिस्टेमेटिक यानी कि विभाज्योतक, नाम से समझ आ रहा है, विभाज्योतक जो हमेशा विभाजन ही करते रहेंगे, जो अपने आप को डिवाइड करते रहेंगे, हमेशा क्या करते जा रहे हैं, अपने आप को डिवाइड करते जा रहे हैं, विभाज्योतक ऊतक। तो एपिकल कौन सा है, जो पौधे के ऊपर की और पौधे की जड़ों को बढ़ा रहा है, यानी कि पौधे की लंबाई को बढ़ा रहा है। इंटरकैलरी क्या होता है, जो पौधों के बीच की शाखाएं हैं उनको बढ़ा रहा है। अगर कोई पौधा बढ़ रहा होता है तो आप ध्यान दीजिएगा उसके शाखाओं के बीच की जो दूरी है ना वो भी बढ़ रही होती है। और तीसरी चीज है लेटरल। लेटरल लेटा हुआ है ना, ऐसे समझो, लेटरल मतलब इस तरीके से। तो जब एक आम का पेड़ है, जब उसको बोओगे तो वो पतला सा छोटा सा मुलायम सा एक पौधा निकलेगा, फिर जब वो बड़ा होता जाएगा, वो जड़ें उसकी मजबूत हो जाएंगी, वो पेड़ बन जाएगा, तो उसकी चौड़ाई जो है ना वो भी बढ़ती चली जाएगी। अगर चौड़ाई बढ़ती है तो हम उसको गर्थ वर्ड इस्तेमाल करते हैं, जी I R T H. और गर्थ कौन से टिश्यू से बढ़ रही है, लेटरल मेरिस्टेम से बढ़ रही है। किससे, लेटरल मेरिस्टेम। ये हमारे मेरिस्टेमेटिक tissues होते हैं। दूसरी तरफ है परमानेंट, जो स्थायी है। ये स्थायी इंपॉर्टेंट टू बी नोटेड, ये स्थायी मेरिस्टेमेटिक से ही बनते हैं। तो ऐसे विभाज्योतक ऊतक जिन्होंने अब विभाजन करना बंद कर दिया है वो बन जाते हैं परमानेंट, यानी कि स्थायी। अब स्थायी में आपके पास होते हैं पहले सिंपल परमानेंट, जिनको आपने सरल स्थायी ऊतक बोला। कुछ होते हैं कॉम्प्लेक्स, जिनको हमने जटिल स्थायी ऊतक बोला। सिंपल में कौन आते हैं, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा। कॉम्प्लेक्स में कौन आते हैं, जाइलम और फ्लोएम, ठीक है, जाइलम और फ्लोएम। तो ये कॉम्प्लेक्स है। अगर मैं आपसे पूछूंगी इनके काम क्या है पैरेन्काइमा कॉलेनकाइमा के, तो पैरेन्काइमा पैकेज, कॉलेनकाइमा जो है ये स्ट्रेंथ या फ्लेक्सिबिलिटी लिख लीजिए। देखिए एक वर्ड समझ लीजिए, जैसे मैं आपसे पूछूं कि आपका खून क्या कर रहा है, ब्लड क्या कर रहा है, सबसे इंपॉर्टेंट वो आपका CO2 और O2 को एक्सचेंज कर रहा है, है ना। आपकी आंखें क्या कर रही हैं, वो सिर्फ देखने का काम कर रही हैं आपके लिए, वरना वो मेमोरीज भी बना रही हैं और आपके दिमाग को 80% इस्तेमाल कर रही हैं। तो हर एक चीज का एक फंक्शन होगा जो आपको बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन होगा वो लर्न करना है। जैसे पैरेन्काइमा जो सिंपल टिश्यू है, ये क्या करते हैं, चीजों को स्टोर करके रखते हैं, पैक करते हैं। कॉलेनकाइमा क्या होता है, कॉलेनकाइमा ये फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है। क्या, फ्लेक्सिबिलिटी, ठीक है। स्क्लेरेन्काइमा क्या करता है, ये स्ट्रेंथ देता है, स्ट्रेंथ यानी कि शक्ति, ताकत देता है। एक एक वर्ड में आंख बंद करके भी अगर मैं आपसे पूछूं, आंख बंद कर लीजिए, सिर्फ कान खोल के रखिए एक सेकंड के लिए, बताइए कॉलेनकाइमा क्या करता है, फ्लेक्सिबिलिटी। पैरेन्काइमा क्या करता है, पैकेजिंग। स्क्लेरेन्काइमा क्या करता है, वो स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, मजबूती देता है, ठीक है। अब जैसे इसमें एक क्वेश्चन ये आ गया कि कौन क्या करता है, दूसरा चीज, इन तीनों में कौन सा डेड सेल है, मृत कोशिका है, तो याद रखिए जो स्क्लेरेन्काइमा है वो आपका डेड सेल कहा जाता है, जबकि ये दोनों लिविंग सेल है। पैरन और कॉलन लिविंग होता है, स्क्लेरेन्काइमा जो है वो डेड होता है। उसी तरीके से जो पैरेन्काइमा है उनके यहाँ फंक्शन है, ये भी याद रखना है कि जो पैरेन्काइमा होता है वो सेल्यूलोज का बनता है, सेल्यूलोज की सेल वॉल का, ये पैक्टिन की सेल, पैक्टिन की सेल का, पैक्टिन की जो वॉल होती है उसका बनता है, और जो स्क्लेरेन्काइमा होता है वो लिग्निन का बनता है। Most important question, group D ने इसको हजारों दफे पूछा है, मतलब रिपीटेडली। अगर मैं, मैं इसकी परसेंटेज या फ्रीक्वेंसी पूछूँगी ना तो आप ये समझ लो प्लांट किंगडम में, अ, जो क्वेश्चन प्लांट tissues में, सॉरी प्लांट टिश्यू में जो रेलवे ने 2018 और 2021-22 में जो क्वेश्चन पूछे हैं उनमें से बहत्तर पिचहत्तर क्वेश्चन, पिचहत्तर तो कम ही बता रही हूं मैं, कम से कम 88 क्वेश्चन है जो इस टॉपिक से अब तक पूछे गए हैं। ठीक है, पिछले कुछ दिनों में 88 क्वेश्चन है जो इस टॉपिक से पूछे, आप यकीन मानिए 2018 का ही तो पेपर हुआ है, उसके बाद 2021-22 में ग्रुप डी का आपके सामने दो बार पेपर हुआ है, है ना, एक 2018 वाला और एक ये वाला, है ना, एक ही पेपर, एक ही हुआ है, दो भी कहाँ हुए हैं आपके सामने, अच्छा दो हो गए, दो पेपर हो गए आपके, है ना। इसमें आप देखो 88 क्वेश्चन इसी टॉपिक से आए हैं, मतलब इसी पर्टिकुलर प्लांट, अ, plant tissues से पूछे गए हैं। उसमें भी सबसे फेवरेट ये है, अब आगे आप देख ही लोगे। तो पैरेन्काइमा किसका बना होता है, सेल्यूलोज का। कॉलेनकाइमा किसका बना है, पैक्टिन का। और स्क्लेरेन्काइमा किसका बना होता है, लिग्निन का बना होता है। ये इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा आपके जो बाकी के वस्कुलर बंडल हैं, यानी कि संवहन ऊतक जो कि पानी और भोजन लेना ले जाने का काम करते हैं, उनमें से एक है जाइलम, दूसरा है फ्लोएम। जाइलम और फ्लोएम, राइट। जाइलम और फ्लोएम के हिसाब से या क्वेश्चन जो पूछे गए हैं उनको स्टार्ट करते हैं। 2021 एनटीपीसी के पेपर के साथ ही स्टार्ट करेंगे। आप रेलवे का एनटीपीसी दे रहे हो, एएलपी दे रहे हो, जेई दे रहे हो, टेक्नीशियन की आप तैयारी कर रहे हो, आरपीएफ का भी एग्जाम आ चुका है और ग्रुप डी अक्टूबर के आसपास आपको पूछा जाएगा, दिया जाएगा। ये सारे आपके इस क्वेश्चन के, अ, आवर, अ, मतलब ये क्वेश्चन का पूरा हिस्सा बनाने वाले। सो क्वेश्चन नंबर 1 आपके स्क्रीन पे, यहाँ पे क्वेश्चन 88, 89 थे, लेकिन कई सारे क्वेश्चन रिपीटेड थे, तो स्क्वीज करके मैंने आपको 70 क्वेश्चन पीडीएफ में देने हैं। उन 70 में से जो और भी कम रिपीटेड थे वो आपके क्वेश्चन यहाँ पे आएँगे। So let's start with this question number 1। Which part of the plant is responsible for transporting water from the roots plant to the rest of the plant? यानी कि जड़ों से पौधे के बाकी हिस्से तक पानी पहुँचाने का काम किसके द्वारा किया जाता है? तो आप जाइलम करके आंसर याद रखेंगे, जाइलम।
पैरेन्काइमा और कॉलेनकाइमा ये किस प्रकार के सेल हैं, बताइए, tissues हैं, सॉरी। पैरेन्काइमा और कॉलेनकाइमा किस प्रकार के ऊतकों को कहा जाता है? देखिए चार घंटे की क्लास मैं बोल रही हूँ, अगर आप टाइम से चीजें पढ़ लोगे, मैं भी आपको टाइम से पढ़ा दूंगी। आप क्वेश्चन देखो, मुझे मेरा टारगेट है पीरियोडिक टेबल की मुझे थ्योरी कंप्लीट करनी है और मुझे 200 क्वेश्चन कराने हैं। क्यों भाई 200 क्वेश्चन ही क्यों बोल रहे हो आप? क्योंकि रेलवे ने 2018 से लेके 2018 से लेके 2023 तक 188 क्वेश्चन तो रेलवे ने ही पूछे हैं और कुछ मैं ऐड कर रही हूँ, तो ऐसे करके मेरे पास 200 क्वेश्चन है पीरियोडिक टेबल के, इसलिए मैं आपको बार बार 200 कह रही हूँ। चार घंटे की क्लास 8 बजे शुरू होगी और जितने जल्दी आप कर लोगे, आप 11 बजे कंप्लीट कर लोगे 11 बजे छूट जाएंगे, आप 10 बजे करोगे 10 बजे छोड़ देंगे, कोई इशू नहीं है। मुझे सिर्फ 200 क्वेश्चन और आपकी 200 क्लास, 200 क्वेश्चंस कंप्लीट कराने और थ्योरी। इवनिंग में 8 बजे होगी, रात को 8 बजे, शाम तो होती नहीं, 8 बजे रात होती है, तो 8 पीएम इन द इवनिंग, रात को 8 बजे करने वाले हैं, ठीक है, सबको क्लियर है। अब अगर कुछ पूछना है तो लास्ट में पूछ लेगा, ठीक है। पैरन, पैरेन्काइमा और क्लोरेनकाइमा किस तरीके के सेल्स होते हैं? तो सरल स्थायी यानी कि सिंपल परमानेंट tissues कहे जाते हैं, ऑप्शन सी। पादप ऊतक के बारे में इनमें से कौन सी कथन गलत है? Which of the following statement about plant tissue is incorrect? Xylem जल व खनिजों का परिवहन करता है। जाइलम और फ्लोएम ये जटिल ऊतक हैं, कॉम्प्लेक्स tissues हैं। फ्लोएम ट्रांसपोर्ट फूड करता है लीव्स से लेके अदर प्लांट में, और material can move in both direction in xylem. बताइए क्वेश्चन का आंसर, आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन लिखा हुआ है, आंसर बताइए। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट आपको गलत लग रही है? जाइलम जो है वो पानी और, अ, ट्रांसपोर्ट कर रहा है मिनरल्स को। जाइलम और फ्लोएम कॉम्प्लेक्स tissues होते हैं। ये एनटीपीसी 2021 का क्वेश्चन है, शिफ्ट नंबर 2 में पूछा गया था। फ्लोएम ट्रांसपोर्ट करते हैं, मेरे को लगा था एनटीपीसी में चल एक बार को कम ही आते हैं क्वेश्चन, आरपीएफ में साइंस नहीं आती, बहुत कम आती है, ठीक है। अब इसमें से कौन सा गलत है तो आप यहाँ पे डी याद रख लीजिए। क्या बात है गिरीश, बहुत ही बढ़िया। Material can move in both direction in xylem, xylem में पदार्थ दोनों दिशाओं में नि-, अ, गति कर सकते हैं, ये बात गलत है क्योंकि जाइलम में सिर्फ पानी ग्रेविटी यानी कि गुरुत्व के अगेंस्ट जाता है, ग्रेविटी या गुरुत्व के विपरीत जाता है, किसके? ग्रेविटी या गुरुत्व के विपरीत जाता है। ये कभी भी पानी ऐसे नहीं आता कि भाई बहुत पानी पी लिया जड़ों को वापस दे दो, ऐसा कभी भी नहीं होता, इसीलिए डी ऑप्शन याद रखिए। बाकी तीन ठीक जो है स्टेटमेंट आपके दिए हुए हैं। Dash tissues form the vascular bundle, इनमें से कौन से संवहनी ऊतक बनाते हैं? संवहनी ऊतक, संवहन क्या होता है भाई? एक जगह से दूसरी जगह जो काम कर रहा है। संवहन ऊतक पौधों में क्या बोले जाते हैं, कौन से बोले जाते हैं बताइए। इनमें से वस्कुलर बंडल बनाने वाले सेल कौन से हैं? फ्लोएम आपका दोनों डायरेक्शन में काम करता है, फ्लोएम खाने को और ऊपर भी भेजता है और फ्लोएम खाने को नीचे भी भेजता है, लेकिन जाइलम पानी को सिर्फ ऊपर भेजता है, नीचे नहीं है यहाँ पे, ठीक है, नीचे नहीं है। ये बताइए, हाँ कैपिलरी एक्शन इसमें होती है, बिल्कुल मुकेश ये भी वर्ड याद रखें, वेरी गुड। कैपिलरी एक्शन होती है जो हमारी जाइलम के अंदर पानी पौधों को पहुंचाया जाता है, ये केशिकीय प्रक्रिया कही जाती है, केशिकत्व कहा जाता है। अब वस्कुलर बंडल कौन बना रहा है? जाइलम और फ्लोएम। कौन बना रहे? संवहन ऊतक आप किसको बोलोगे? जाइलम और फ्लोएम को, ठीक है। ये आप लीफ का स्ट्रक्चर ध्यान से देखो, एकदम शानदार। ऊपर एपिडर्मिस है, नीचे ये जो आपको दिख रहे हैं ये स्पॉन्जी और पैलिसेड पैरेन्काइमा होता है। यहाँ पे आपको स्टोमेटा नजर आ रहा है जो गोल सा ऐसे जगह दी गई है। अब ये जो है ना ये जाइलम फ्लोएम के बंडल है, तो जाइलम फ्लोएम के पूरे बंडल होते हैं जिनमें से अंदर की तरफ जो है वो जाइलम होता है, ये भी याद रखिए जाइलम अंदर की तरफ होता है और फ्लोएम जो है वो बाहर की तरफ होता है, और ये खाना और पानी देने का यहाँ पे काम कर रहे हैं। In addition of dash phloem is made up of all following substance. इनकी अगर हम बात कर लें, मतलब इसके अतिरिक्त, इसके अतिरिक्त जो फ्लोएम है वो बाकी सारी चीजों का बना है, लेकिन ये चीज नहीं बनी, ये चीज इसमें इंक्लूडेड नहीं है। अगर एम्प्लॉयमेंट न्यूज के अंदर आया है तो आपका जो नोटिफिकेशन है वो ठीक है, अगर एम्प्लॉयमेंट न्यूज के अंदर छप के आया है तो वो ठीक होगा। बाकी पीछे वाले जो आरपीएफ, देखिए पीछे जो नोटिफिकेशन आया था उसको रेलवे ने और पीआईबी ने दोनों ने खारिज किया था कि हमने नहीं छापा है, ठीक है, रेलवे और पीआईबी दोनों ने खारिज किया था। अब देखते हैं कि अभी वाला नोटिफिकेशन जो है वो कैसे आया। जैसे ही आता है पेज नंबर 16 पे छप गया है कांस्टेबल की भर्ती। अभी आप लोग तो बहुत ही एडवांस हो गए भाई, आप लोग को तो बहुत ही जल्दी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। चलिए ठीक है, इन बिटवीन मैंने टेक्निकल टीम को बोला है कि वो लेके देने वाले हैं। अब वाला वैसे तो 100% ठीक ही होगा अगर एम्प्लॉयमेंट न्यूज में छप गया है, पर मुझे चाहिए होगा। अगर किसी के पास है, दिख रहा है यहाँ पे, तो थोड़ा सा आप मुझे टेलीग्राम पे सेंड कर सकते हो। वैसे अभी तक कहीं कुछ आया नहीं है इन बिटवीन। चलिए बताइए, phloem is made up of all the following substance except, phloem is made up of all the substance except, किसको छोड़ के? Sieve tube, phloem vessel, companion और फ्लोएम फिलामेंट। सी दिख रहा है आपको, ऑप्शन के हिसाब से आंसर क्या आना चाहिए, तो याद रखिए phloem vessel is a wrong word. देखो फ्लोएम जो बना होता है, फ्लोएम जो बना होता है ये बना होता है सबसे पहले आपके सीव, छलनी ट्यूब जिसे कहते हैं, सीव होता है छलनी, जैसे आप चाय छानते हो ना वैसे वाला। दूसरा होता है कंपेनियन, जिनको सहयोगी या फिर सखी कोशिकाएं कहा जाता है, इन्हें भी चाहिए सखी, इनका भी बिना सखी के नहीं चल पा रहा काम, ठीक है। उसके बाद होता है फ्लोएम फाइबर, फ्लोएम फाइबर जिनको इन्होंने फिलामेंट लिखा है, फाइबर को इन्होंने फिलामेंट लिख दिया, रेशे जो होते हैं उनको रेशे। चौथी चीज होती है, चौथी चीज है phloem parenchyma, phloem parenchyma, phloem parenchyma, ये याद रख लो। ये ग्रुप डी का क्वेश्चन है, 12 दिसंबर 2018 में आए हुआ ये क्वेश्चन है, ठीक है, इसको ध्यान से देख लीजिए। के अतिरिक्त फ्लोएम निम्नलिखित सभी पदार्थों से बना है, तो फ्लोएम वेसल से नहीं बना है, क्योंकि वेसल्स जो होते हैं, वाहिकाएं जो होती हैं वो जाइलम में पाई जाती हैं, फ्लोएम में वाहिकाएं नहीं पाई जाती, ठीक है, फ्लोएम में वाहिकाएं नहीं पाई जाती। सीव, कंपेनियन, फ्लोएम फाइबर्स और फ्लोएम पैरेन्काइमा, चार चीजों का बना हुआ है। कौन सा स्थायी ऊतक पौधों को कठोर एवं बहुत कठोर बनाता है? Which permanent tissue makes a plant hard and stiff? बताइए इनमें से कौन सा टिश्यू, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेनकाइमा, पैरेन्काइमा और एरेनकाइमा, ये पौधे को हार्ड बनाता है, यानी कि पौधे को टफ बना देता है। हार्ड एंड स्टिफ का मतलब है स्ट्रॉन्ग बना देता है, तो स्ट्रॉन्ग कौन बनाता है, स्ट्रेंथ कौन प्रोवाइड करता है, स्क्लेरेनकाइमा। स्क्लेरेनकाइमा में आप देखोगे लिग्निन की डिपोजिशन होती है, लिग्निन की डिपोजिशन होती है, और इसी डिपोजिशन की वजह से ये क्या कर रहा है, ये बहुत ज्यादा टफ बना देता है किसी भी पर्टिकुलर प्लांट के स्ट्रक्चर को, ठीक है, किसी भी पर्टिकुलर प्लांट के स्ट्रक्चर को काफी ज्यादा टफ बना दे रहा है। Sclerenchyma toughness. Which of the following is not a function of epidermis of plant? इनमें से एक फंक्शन, एक कार्य पौधों की बाहरी त्वचा का नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा पौधों की बाहरी त्वचा का कार्य नहीं है? मतलब ये पौधे की बाहरी त्वचा नहीं कर रही है, ठीक है। तो क्या लिख लें यहाँ पे, परफॉर्मिंग फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण करना, परफॉर्मिंग फोटोसिंथेसिस, इसको हमारी प्लांट की जो बाहर की त्वचा है या फिर पौधा एपिडर्मिस जो है वो नहीं कर रहा है। देखिए एपिडर्मिस क्या कर रही है, प्रोटेक्शन दे रही है आपको, वो हमारी स्किन में भी जैसे दे रही है ना, इंसुलेशन बनाती है ताकि जो उसके ऊपर हेयर है वो टेम्परेचर को मेंटेन रखें, ट्रांसपिरेशन करती है, वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया भी करती है। लेकिन फोटोसिंथेसिस जो है ना वो एपिडर्मिस नहीं कर रही। फोटोसिंथेसिस कौन कर रहा है, वो क्लोरोफिल कर रहा है, वो पत्तियों के अंदर जो क्लोरोफिल रखा हुआ है वो कर रहा है, आपकी एपिडर्मिस नहीं कर रही है। आप एक पत्ती को ध्यान से देखोगे तो सबसे ऊपर जो है वो क्यूटिकल होता है जो उसको प्रोटेक्शन दे रहा है, फिर एपिडर्मिस है जो उसको प्रोटेक्शन दे रही है, फिर उसके बाद मीजोफिल सेल होते हैं, एक लंबे वाले मीजोफिल हैं और एक गोल वाले हैं, तो स्पॉन्जी और पैलिसेड, गोल को स्पॉन्जी बोलते हैं, ऊपर लंबों वालों को पैलिसेड बोलते हैं।
ये पूरा ट्यूब है जो कि जाइलम और फ्लोएम का बना हुआ है, ठीक है, जाइलम और फ्लोएम। और नीचे पत्ती की तरफ, नीचे की तरफ जो है वो क्या होते हैं, स्टोमेटा होते हैं, जिनके पास गार्ड सेल होते हैं, ठीक है, गार्ड सेल। यहाँ पे आप देखोगे ये जो दिख रहा है ना, ये आपके हेयर्स होते हैं जो पत्ती के ऊपर मौजूद होते हैं। तो लेयर्स कैसे जाती हैं, सबसे पहले क्यूटिकल है, फिर अपर एपिडर्मिस है, फिर मीजोफिल है, फिर स्पॉन्जी मीजोफिल है, बीच में आपकी जाइलम फ्लोएम के बंडल जा रहे हैं जिसको वस्कुलर बंडल बोल रहे हो। पत्ती के नीचे भी लोअर एपिडर्मिस होता है और यहाँ पे जो है ना वो स्टोमेटाज होते हैं। तो अगर मुझे आंसर देना है तो याद रखिए फोटोसिंथेसिस एपिडर्मिस यानी कि ऊपर की त्वचा नहीं परफॉर्म कर रही है, ठीक है। ये बताइए स्थायी ऊतकों के निर्माण के लिए स्थायी संरचना, आकार और क्रिया अपनाने की प्रक्रिया क्या कही जाती है? What is the process of adopting a permanent structure, shape and action to form permanent tissue? तो परमानेंट टिश्यू कैसे बनेंगे? जब बहुत सारे मेरिस्टेमेटिक टिश्यू आपस में डिवाइड कर जाएंगे और वो अपना काम पूरा कर चुके हैं तब वो फिक्स हो जाते हैं, ठीक है। फिर वो डिफरेंशिएशन या विभेदन कहा जाता है। तो बहुत सारा आपका क्या है यहाँ पे, बहुत सारा आपका सेल्स जो है मल्टीप्लाई कर दिए, फिर उसके बाद उनके फंक्शंस परफॉर्म करना, उन्होंने माइटोसिस से मल्टीप्लाई किया, फंक्शन करने लग गए। तो जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होते हैं वो परमानेंट टिश्यू को कब कैसे बनाते हैं, डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन करके याद रखिएगा, ठीक है। The cell dash are thick at the corner irregularly. अब ये देखो, ये क्वेश्चन बहुत ही अलग सा है, है ना। इस क्वेश्चन को सिर्फ इतना देख के आपको समझना बहुत मुश्किल है, लेकिन ये क्वेश्चन देखो आरआरबी ग्रुप डी 2018 की 7 दिसंबर और 31 अक्टूबर की शिफ्ट नंबर 2 और 3 में आया है। तो मैं अगर इस क्वेश्चन को वैसे ही कराती ना आपको, मतलब बिना एग्जाम के, तो आपको लगता भाई ये क्या हो रहा है, ये क्यों कराया जा रहा है। लेकिन the moment आपका आरआरबी इसको दो बार पूछ रहे हैं तो इसका मतलब इंपॉर्टेंट है। ग्रुप डी पूछ रहे हैं, बताइए the cell of dash are thick at the corner. मैंने डायग्राम भी लगा दिया है, आप ध्यान से देखो, इसके जो सेल्स हैं वो कॉर्नर से थिक होते हैं। जहां जहां देखो इनके कॉर्नर है ना, जो इनका कॉर्नर आ रहा है वहां से ये मोटे होते हैं, काफी, अ, को-, मोटे हैं। देखो यहाँ देखो थिकिंग है, यहाँ पे, यहाँ पे भी थिकिंग है, ये देखो यहाँ पे भी थिक हो रहे हैं, यहाँ पे भी थिक हो रहे हैं। ये कौन से सेल होते हैं, कॉलेनकाइमा। कौन से सेल होते हैं, कॉलेनकाइमा। अब इसको लर्न कैसे करना है, कॉलेनकाइमा मतलब सी, सी मतलब कॉर्नर, कॉर्नर थिकिंग जो सेल होंगे वो कौन से होंगे, कॉलेनकाइमा होंगे। जो कोशिकाएं अनियमित रूप से, अ, मोटी होती हैं, इरेगुलरली मोटी होती हैं, उनको आप कॉलेनकाइमा बोलते हो, ठीक है। कॉलेनकाइमा जो है वो किसके लिए कहा जाता है, ये हमारे सेल्स को फ्लेक्सिबिलिटी देते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी। अच्छा आपने इधर देख लिया क्या, वो चला इधर नहीं देखना है ना, डायग्राम में नहीं देखा करो आप, वहां ऑप्शन देखो, आ, ईमानदारी अपनाओ। छलनी नलिकाएं जिनको सीव टिश्यू ट्यूब्स आप कहते हो, और साथी कोशिकाएं यानी कि कंपेनियन या सहयोगी कोशिकाएं कहा जाता है, है ना, वो आपकी मुख्य रूप से किसके परिवहन के लिए जिम्मेदार होती हैं।
सीव ट्यूब और कंपेनियन सेल ये किसका परिवहन कर रही हैं? पत्तों को पानी देती हैं, मानव शरीर को भोजन। देखो सबसे पहले तो plant tissue कर रहा है तो ये तो एलिमिनेट कर दो। हालांकि जब आप ऑप्शन एग्जाम में देखोगे ना तब आपको सब ठीक लगते हैं। ऑप्शन आप अगर एग्जाम के बिना आंसर देते हो ना तो आपको आंसर पता लग जाता है, अरे वाह ये तो डी है, ये सी है। लेकिन द मोमेंट आप एग्जाम में बैठ जाओ ना, आपको चारों ऑप्शन बाय डिफॉल्ट एक जैसे लग रहे होते हैं, भाई साहब अब आंसर क्या करना है। मतलब ये एग्जाम की खूबसूरती है कि आपको चारों ऑप्शन सही आंसर लग रहे होते हैं। तो वहां तो आपको ये भी मतलब सीव सेल, कंपेनियन सेल, आप अच्छा ये तो हमारे शरीर में कुछ तो कुछ कर रहे हैं। याद रखिए सीव सेल और कंपेनियन सेल क्या कर रहे हैं, पौधों को भोजन दे रहे हैं। क्यों भाई, क्यों बोला आपने? क्योंकि सीव ट्यूब और कंपेनियन सेल किसका हिस्सा है? ये हिस्सा है फ्लोएम का। अभी मैंने आपको बताया कि फ्लोएम चार प्रकार के बने होते हैं, या फ्लोएम चार चीजों से बनते हैं। एक है सीव, एक है कंपेनियन, एक है फ्लोएम, एक है जाइलम। ठीक है, एक है जाइलम। तो सीव, कंपेनियन, फ्लोएम और xylem, sorry phloem fibre, xylem क्यों लिख दिया, फ्लोएम फाइबर और phloem parenchyma, parenchyma, fibre parenchyma, चार चीजों से मिलके बना है। तो ये सीव ट्यूब और कंपेनियन ट्यूब क्या कर रहे होंगे, वो फ्लोएम का हिस्सा है। तो आपके फूड टू प्लांट करके याद रखिए। ठीक है, ये बताइए स्क्लेरेन्काइमा की कोशिका भित्ति इसके जमाव के कारण मोटी होती है। स्क्लेरेन्काइमा क्या दे रहा है आपको? स्क्लेरेन्काइमा क्या कर रहा है, हमको टफनेस देता है, स्ट्रेंथ देता है। अच्छा, स्क्लेरेन्काइमा कहाँ मौजूद होता है? आपने अखरोट का छिलका देखा है, कितना टफ होता है, ठीक है, मजबूत होता है ना, उसको गेट के बीच में ऐसे दबाना, अखरोट खाना बहुत ही मुश्किल है, गेट के बीच में पहले दबाओ, फिर उसे तोड़ो, फिर खाओ, उसमें से भी आधा आधा निकल रहा होता है। उसी तरीके से बादाम का जो छिलका होता है वो भी बहुत मोटा होता है। हम कोकोनट, नारियल का जो छिलका होता है वो भी बहुत ही टफ होता है, ताकि किसी भी तरीके से एयर, हवा अंदर ना जाए या फिर पानी जो है वो अंदर ना जाए। अब ये जो किस चीज का डिपोजिशन होगा, लिग्निन का। किसका? लिग्निन का। ये भी देख लिया आंसर क्या, लिग्निन करके याद रखो। तो ये याद रखो, ये स्क्लेरेन्काइमा है, इसके यहाँ पे, इसके इधर में जो डिपोजिशन है वो लिग्निफाइड वॉल को कहा जाता है। तो स्क्लेरेन्काइमा किस चीज से होती है? डिपोजिशन लिग्निन से होती है। किससे? लिग्निन से होती है। निम्नलिखित में से कौन तने और जड़ों के शीर्ष स्थान पे पाया जाता है? Which of the following is found at the top of the stem and the roots? तो हमारे बिल्कुल रूट्स पे, जैसे स्टेम है या फिर जो रूट्स हैं मिट्टी के नीचे, उनके टॉप पे पाया जाता है। और ये किस लिए होता है? ताकि पौधे की लंबाई बढ़े। किस लिए होता है? ताकि पौधे की लंबाई। किसकी बात कर रहे हैं? एपिकल की।
क्या बात कर रहे हैं यहाँ पे? एपिकल की। तो एपिकल मेरिस्टेम कहाँ पे मौजूद, जहाँ पे भी क्वेश्चन में लिखा हो ये लाइन याद रखो, top of the stem and roots, ये लर्न करो। Top of the stem and roots में कौन सा टिश्यू होगा? एपिकल, यानी कि शीर्ष विभाजक के नाम से जाना जाता है। तो आप पौधे को ध्यान से देखो, टर्मिनल वर्ड यानी कि सबसे ऊपर आप देखोगे तो ये जो है ये क्या बना रही है, इस तरीके से सेल्स जो है वो इसके दिखाई देते हैं। तो ये हो गया शूट एपिकल मेरिस्टेम, यानी कि जड़ें जो होती है ना वो शूट, सॉरी जो तना होता है, तना, तना जो होता है वो क्या बना रहा है, शूट एपिकल। वहीं पे आप रूट्स देखो, सबसे आखिरी की रूट्स देखो बिल्कुल नीचे, ये क्या बना रही है, ये बना रही है जड़ें। तो हमने इसको क्या बोल दिया, root apical meristem, root apical meristem. तो जो पौधे की लंबाई बढ़ती है वो मेरिस्टेम से बढ़ती है, ठीक है। और अगर वो रूट एपिकल मेरिस्टेम है तो नीचे, और शूट एपिकल मेरिस्टेम है तो ऊपर, ठीक है। Apical, the wall of sclerenchyma are thick due to, अब बताओ ये क्वेश्चन है, पहले वाला मेरे ख्याल 2018 का ही था, ये क्वेश्चन बिल्कुल, अ, उसके अपोजिट है, है ना, मतलब आंसर वही है ना। तो अब याद रखो कि the wall of sclerenchyma, the wall of sclerenchyma are thick due to, अभी आंसर दिया हो ना, लिग्निन की वजह से, ठीक है, लिग्निन। अच्छा, पैरेन्काइमा पूछा जाएगा तो सेल्यूलोज लिखना है, और अगर आपको कॉलेनकाइमा पूछा जाएगा तो क्या याद रखना है, पैक्टिन। देखो पैक्टिन में सी आता है, ठीक है, लिग्निन में एल आ रहा है जो कि स्क्लेरेन्काइमा में भी आता है। सेल्यूलोज आप याद रख लो पैरेन्काइमा में। निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक मुख्यतः मृत कोशिकाओं से बना होता है? Which of the following tissue is mainly composed of dead cell? मृत कोशिकाओं से बना हुआ जो ऊतक है वो कौन सा है? मृत कोशिकाएँ, मरी कोशिकाएँ यानी कि डेड है, डेड कोशिकाओं से बना हुआ ऊतक कौन सा कहा जाता है? तो बताइए, जाइलम, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, एरेनकाइमा। ये गलत नहीं है, नहीं गलत तो नहीं है, ठीक है। डेड सेल से मैक्सिमम जो है वो इसका ये पार्ट जो है ना वो डेड सेल से बनता है। तो आप देखो इसी चीज को ना आप लकड़ी भी बोलते हो, ठीक है, आपको इसी चीज से क्या बोलते हैं, लकड़ी भी बोल, लकड़ी लिखा है ना, हाँ लकड़ी। तो अगर मैं आपसे पूछूँ कि लकड़ी, स्क्लेरेन्काइमा ऑप्शन है ही नहीं, स्क्लेरेन्काइमा ऑप्शन का है भाई साहब, ये 1 अक्टूबर 2018 के ग्रुप डी का क्वेश्चन है। क्वेश्चन में कोई भी एरर नहीं है, क्वेश्चन में कोई भी गलती नहीं है। अब आप आंसर बता दीजिए। देखिए जो भी आप tissues प्लांट्स के पढ़ते हो उनमें से मैक्सिमम जो tissues के पार्ट हैं या tissues हैं वो कुछ कुछ आपके डेड हैं यानी कि मृत हैं। स्क्लेरेन्काइमा ऑप्शन में है ही नहीं ना, तो आंसर कैसे दोगे? अपने हिसाब से एक और ओएमआर बना के आओगे, या कंप्यूटर में हमको तो हैकिंग आती है, हमने तो सब सीखा है एआई से, एक और डॉट बना के आओगे ई, फिर ई मार्क करोगे क्योंकि ये तो स्क्लेरेन्काइमा आंसर है। याद रखिए कि आपका जो जाइलम होता है वो भी डेड टिश्यू में ही आता है, ठीक है, डेड टिश्यू में ही कंपोज किया जाता है। जो वेसल्स एंड ट्रैकिड्स हैं उनको अपन डेड में ही कंसीडर करते हैं, वो मृत होती हैं। तो एक तो आपका स्क्लेरेनकाइमा डेड है, ठीक है, स्क्लेरेनकाइमा डेड है, ऊपर, ऊपर से आपका जो जाइलम है इसके भी वेसल ट्रैकिड्स डेड होते हैं। और जब हम लकड़ी बोलते हैं ना, लकड़ी, लकड़ी काटी पेड़ों की इस्तेमाल की, फर्नीचर बनाया, वो सब आपका जाइलम होता है। क्या होता है? जाइलम। तो कभी पूछा जाए ना प्लांट्स में लकड़ी कौन सा हिस्सा बनती है, तो जाइलम ही लिखिएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से किस ऊतक में सबसे बड़े अंतरकोशीय स्थान होते हैं? इंटरसेलुलर। इंटरसेलुलर क्या है? जैसे एक सेल, फिर दूसरा सेल, फिर तीसरा सेल, फिर चौथा सेल। अब देखो इनके बीच में ना ये गैप है, ये वाला, इसको इंटरसेलुलर कहा जाता है, यानी कि सेलों के बीच का गैप है, सेल्स के बीच का गैप है। तो इनमें सबसे बड़ा इंटरसेलुलर गैप किसमें होता है? ऑप्शन देखो, पैरन, कॉलन, स्क्लेरन और जाइलम। मैं फ्लोएम भी लिख देती हूँ, यही बचा था बस, फ्लोएम भी लिख दिया। तो याद रखो फ्लोएम और जाइलम में बिल्कुल कोई गैप नहीं होता। पैरेन्काइमा याद रखो, पैरेन्काइमा में इंटरसेलुलर गैप्स पाया जाता है, जबकि बाकी किसी में नहीं पाया जाता, ठीक है। ऊतक एक डैश ऊतक एकमात्र पादप ऊतक है जो कोशिका विभाजन द्वारा नई कोशिका का निर्माण करते हैं। Dash, the dash tissue is the only plant tissue that produce new cell by cell division. Cell division करके नए सेल्स जो बनते हैं ना, वो सिर्फ यही बना रहे होते हैं। कौन बना रहे होते हैं? बाकी नहीं बनाते, बाकी नहीं बना रहे। ऑप्शन का आंसर बताइए, मतलब ऑप्शन से आंसर बताइए। तब तक मैं आपको देखो दो चीजें बता देती हूँ, फिर से रिवाइज कर लेते हैं जो बच्चे अभी ज्वाइन किए हैं या समझ भी नहीं आया होगा कई बच्चों को। plant tissues दो प्रकार के हैं, है ना। एक है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, मेरिस्टेमेटिक, मेरिस्टेमेटिक का मतलब होता है विभाज्योतक, जो विभाजन कर रहे हैं। एक है परमानेंट, भाई हो गया अपना काम, हम तो परमानेंट सरकारी नौकरी में लग गए, अब यहाँ हमको कोई हिला नहीं सकता। कहते हैं ना, जितना मुश्किल सरकारी नौकरी में घुसना है, उससे कहीं ज्यादा मुश्किल है कि उस नौकरी से आपको कोई निकाल के दिखाते। कहते हैं जिस किसी के बाप में इतनी दम नहीं है कि आपको सरकारी नौकरी से निकाल के दिखा दे, है ना। ये वाली चीज आप याद रखना। इसीलिए इस जॉब में मुश्किल होता है घुसना, क्योंकि वहां से फिर निकालेगा भी कोई नहीं आपको, है ना। या तो आप अपनी मर्जी से निकलोगे, वॉलेंट्री रिटायरमेंट, या आप साठ बासठ साल के हो जाओगे तब निकलोगे। सेम चीज जो है ना वो यहाँ पे आ, याद रखें कि जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है वो विभाज्योतक ऊतक कहे जाते हैं, और जब तक ये पेड़ों की लंबाई, पेड़ों की चौड़ाई और पेड़ों के शाखाओं के बीच की दूरी को नहीं पूरा बढ़ा देते, ये तब तक डिवाइड करते हैं। एक बार पेड़ की लंबाई, जैसे मान लीजिए आम का पेड़ है तो आपको पता है एक लिमिटेड हाइट होगी, तुलसी का पेड़ है इतनी ही हाइट होगी, अनार का पेड़ है इतनी ही हाइट होगी। जब उनको प्रॉपर यहाँ पे जो है ना वो यहाँ पे आपका यहाँ पे डिवाइड हो गया तो ये मेरिस्टेमेटिक परमानेंट में कन्वर्ट हो जाते हैं। लेकिन जब तक मेरिस्टेमेटिक डिवाइड करेंगे वो सेल डिवीजन से डिवाइड करेंगे, जो कि होगी माइटोसिस, ठीक है, माइटोसिस से। तो जो मेरिस्टेमेटिक है वही डिवाइड करते हैं, पैरेन्काइमा सेल जितने भी होंगे, जो परमानेंट सेल है सॉरी, वो जितने भी होंगे वो डिवाइड नहीं करते। पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, पीसीएस नहीं डिवाइड कर रहा, एरेन्काइमा नहीं डिवाइड कर रहा, जाइलम, फ्लोएम नहीं डिवाइड कर रहे, और इनमें से आधे तो मरे पड़े हैं, डेड सेल है, तो ये कैसे आपके डिवाइड कर सकते हैं, ये वही वाला कॉन्सेप्ट है, ठीक है। किनारों के चारों ओर पार्श्व रूप में मौजूद, यानी कि लेटरल मैनर में जो मौजूद ऊतक हैं वो तने की परिधि, परिधि में वृद्धि को जन्म देते हैं, उनको क्या कहा जाता है? Tissues present around the edges in the lateral manner and giving rise to growth in the girth of the stem is called. किनारों के चारों ओर पार्श्व रूप में मौजूद ऊतक जो तने की परिधि में वृद्धि को जन्म देते हैं उनको क्या कहलाते हैं? जहां पे मैंने आपको बोला कि लेटरल यानी कि लेटे हुए हैं, अगर लेटा हुआ डिवाइड करेगा, पहले इतना फिर इतना फिर और डिवाइड करेगा तो क्या बढ़ेगा? पेड़ की जो तना है उसकी चौड़ाई बढ़ती जा रही है, यानी कि गर्थ। गर्थ कौन बढ़ाता है? Lateral meristematic tissue. Lateral meristematic tissues इसकी चौड़ाई बढ़ा रहे हैं। निम्नलिखित में से किस ऊतक में सबसे बड़ा अंतरकोशीय स्थान इंटरसेलुलर स्पेस होता है? अब आप बताओ इस क्वेश्चन का, अब आप कभी गलत आंसर मत देना। चलिए बता दीजिए, वो क्वेश्चन भी ग्रुप डी का था, ये भी 22/9/2018 में ये क्वेश्चन सेम है जो आपको रिपीटेड मैंने यहाँ पे लिखा है। बताइए जरा कौन सा इसमें से ऐसा, अ, जो है वो आपका इंटरसेलुलर स्पेस रख रहा है। अभी आपने बताया पैरेन्काइमा सेल्स के अंदर जो इंटरसेलुलर स्पेस होता है वो काफी बड़ा होता है। डैश ऊतक की कोशिकाएं विभाजित होकर विभिन्न प्रकार के स्थायी ऊतक बनाती हैं। कौन? मेरिस्टेमेटिक। अगेन अ रिपीटेड क्वेश्चन, लेकिन अलग तरीके से। The cell of collenchyma tissue become thicker at the corner then किसकी अधिक मोटी हो जाती है? किसकी? जो कॉलेनकाइमा होता है उसकी लेयर पे क्या चिपका होता है? जो कॉलेनकाइमा है उस पे बेसिकली पैक्टिन चिपका होता है और साथ में सेल्यूलोज, ठीक है, सेल्यूलोज और पैक्टिन। पैरेन्काइमा सिर्फ सेल्यूलोज है, स्क्लेरेन्काइमा लिग्निन है, लिग्निन और क्यूटिन दोनों चीजें। और जो कॉलेनकाइमा है वो सेल्यूलोज और पैक्टिन, खासकर पैक्टिन वाला ऑप्शन देखना है आपको। पैक्टिन, काइटिन, चिटिन आएगा क्या? चिटिन याद रखिए ये फंगस में होता है, ये पौधों में नहीं पाया जाता। चिटिन हमेशा फंगस में होती है, इसलिए फंगस वाला तो कभी ऑप्शन ही नहीं लिखना है। जड़ शीर्ष या प्ररोह शीर्ष, यानी कि which tissue is found in root tip और शूट टिप, बताइए, ये आप आंसर दीजिए जल्दी से। इनमें से कौन सा ऐसा टिश्यू है जो कि रूट टिप या शूट टिप में मौजूद होता है? क्वेश्चन करके ठीक लग रहे हैं, समझ आ रहे हैं क्वेश्चन, थ्योरी समझ ले देके आपको चार पांच चीजें हैं टोटल मिला के क्या है, देखो एपिकल, इंटरकैलरी, एपिकल, इंटरकैलरी और लेटरल, ठीक है, एपिकल, इंटरकैलरी, लेटरल। उसके बाद क्या आ गया, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, और स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है। इसके बाद क्या आ गया, जाइलम और फ्लोएम। टोटल मिला के इतनी ही चीजें हैं plant tissues के अंदर, जिसमें से ये तीन जो है वो मेरिस्टेमेटिक है, विभाज्योतक, और ये बाकी की जो है इनको हम परमानेंट कहते हैं। हर किसी का एक एक फिक्स फंक्शन है। अब जो एपिकल मेरिस्टेम होगी और जो आपकी शूट एपिकल मेरिस्टेम और रूट एपिकल मेरिस्टेम, तो रूट के और टिप के शूट में क्या पाया जाता है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। पौधों में प्राथमिक वृद्धि यानी कि प्राइमरी ग्रोथ प्लांट में किस वजह से होती है? एएलपी का पेपर है ये 2018 एएलपी के पेपर में ये क्वेश्चन एग्जैक्टली पूछा गया था, जो आपकी स्क्रीन पे लिखा है तारीख के साथ, 31 अगस्त 2018 का शिफ्ट 1। अगर आप में से किसी ने दिया है या जिसके पास है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वो देख सकते हैं। प्राइमरी ग्रोथ जो है वो किसकी वजह से होती है? वर्टिकल मेरिस्टेम कुछ रहता है क्या? नहीं होता है। प्राइमरी ग्रोथ हमेशा इंटरकैलरी और एपिकल की वजह से होती है। सी और डी आंसर करना है इस क्वेश्चन में, ठीक है। <coughs> इस क्वेश्चन के लिए जब भी आपसे पूछा जाए तो लेटरल प्राइमरी के लिए मदद नहीं करता। जब आपने लंबाई बढ़ा ली है, आपकी शाखाएं बढ़ गई हैं, आपकी लंबाई पूरी रूट और शूट की बढ़ गई है, तब जो है वो लेटरल काम करता है। लेकिन इनिशियल स्टेज पे याद रखिए इंटरकैलरी और एपिकल मेरिस्टेम जो है वही काम करते हैं। एएलपी का ये क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन करने के बाद भी आप इस क्वेश्चन का आंसर गलत दे रहे हो तो सोचो पेपर में तो क्या ही हालत हुई होगी, बड़ा मुश्किल सा दिखने में भी क्वेश्चन है। आप लोग याद रखिए प्राइमरी ग्रोथ में हमेशा <clears throat> इंटरकैलरी और एपिकल काम कर रहे होते हैं। जहां पे सेकेंडरी ग्रोथ आ जाती है, द्वितीय वृद्धि जिसे कहते हैं, वहां पे कैम्बियम काम करती है और जाइलम काम करता है। तो जो लकड़ी बनती है ना वो सेकेंडरी ग्रोथ से बनती है, उसमें कैम्बियम और जाइलम काम करता है, ठीक है। <clears throat> निम्नलिखित में से किस ऊतिका, उत, किस ऊतक में कोशिकाएं जीवित, लंबी और कोनों पे अनियमित होती हैं? एएलपी 13 अगस्त 2018 का क्वेश्चन है ये। किन कोशिकाओं में यहाँ पे हमारे पास या किन ऊतकों में सेल्स जो हैं वो लाइव होते हैं, इलोंगेटेड होते हैं और इरेगुलर होते हैं। देखो जब आपके सामने जीवित लिख दिया, जीवित, तो स्क्लेरेन्काइमा तो पहले ही हटा दो क्योंकि स्क्लेरेन्काइमा डेड होता है। एरेनकाइमा हमने इस पूरे टॉपिक में सिंपल परमानेंट टिश्यू में आपको याद रखना है, एरेनकाइमा जो पानी में पौधे होते हैं उनमें पाया जाता है। अब इलोंगेटेड और इरेगुलर एट द कॉर्नर्स है, तो आपको आंसर यहाँ पे कॉलेनकाइमा लिखना है। क्या लिखना है? इरेगुलर है और इलोंगेटेड है। तो जो पैरेन्काइमा होते हैं उनमें जो tissues हैं उसमें रेगुलर कॉर्नर बने होते हैं, इरेगुलर नहीं। तो आपका कॉलेनकाइमा रहेगा तो इरेगुलर होगा। क्या होगा? इरेगुलर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा पादप ऊतक कोशिका विभाजन में सक्षम है?
फिर वही कौन सा पादप ऊतक ऐसा है जो कोशिका विभाजन में सक्षम है? तो मेरिस्टेमेटिक। अगेन ग्रुप डी के और एएलपी के दोनों शिफ्ट में सेम टू सेम क्वेश्चन पूछा गया है। स्क्लेरेन्काइमा डेड है, जाइलम भी डेड है, तो दोनों डिवाइड ही नहीं करेंगे। पैरेन्काइमा जो है वो वैसे डिवाइड नहीं करता, तो जो आपका मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है डिवाइड ही वही करता है, परमानेंट tissues डिवाइड करते ही नहीं है। तो यहाँ पे स्क्लेरेन्काइमा। निम्नलिखित में से कौन सा स्थायी ऊतक कोशिकाएं मृत हैं? जो परमानेंट टिश्यू है उनमें से किसकी कोशिकाएं डेड हैं यानी कि मृत हैं? तो मृत पैरेन्काइमा जिंदा, कोलेनकाइमा जिंदा, एरेनकाइमा जिंदा, स्क्लेरेन्काइमा जो है वो मरा हुआ होता है या जाइलम ऑप्शन होता। सेल्स आर डेड घुमा के पूछ लिया। और क्वेश्चन देखो यहाँ पे जब पूछा तो एएलपी 2018 का पेपर था, ठीक है। जब यहाँ पे घुमा के पूछा तो आरआरबी ग्रुप डी का 12, अ, दिसंबर 2018 का क्वेश्चन था। स्क्लेरेन्काइमा करके याद रखिए, कोशिकाएं मर चुकी हैं, ठीक है, इनके अंदर सेल्स मर चुके हैं। Sclerenchyma. Dash of plant tissue does not be a protoplasm at maturity. जब जीवित जो सेल होता है उसके अंदर का जो जीव द्रव्य होता है इनमें वो प्रोटोप्लाज्म या जो सेल्स हैं या प्रोटोप्लाज्म होता ही नहीं है। क्यों भाई? इसी वजह से। अब आपने एक बार भी किसी भी बच्चे ने ये नहीं पूछा कि मैम स्क्लेरेन्काइमा डिवाइड क्यों नहीं करता, जाइलम डिवाइड क्यों नहीं करता। एक सिंगल क्वेश्चन ना, मतलब आप में से किसी ने भी नहीं पूछा। हमारा बोला हो गया क्वेश्चन करा दो आप दो चार हजार है ना, उसी से हमारा एग्जाम हो जाएगा। हम एक्स्ट्रा दिमाग क्यों लगाएं, पहले गिन के मिला है दिमाग, वेट से मिला है, करेंगे खर्च तो तोल तोल के इस्तेमाल कम हो जाएगा ना। ध्यान रखिए जरा इस क्वेश्चन को देखिए, ठीक है। सेल्स आर डेड, किसके सेल डेड है? स्क्लेरेन्काइमा के। आप सेल को डेड कब कह रहे हो, क्यों कह रहे हो? क्योंकि इनके अंदर लिविंग प्रोटोप्लाज्म नहीं होता है, ठीक है। स्क्लेरेन्काइमा आर डेड सेल, ये मृत हैं, क्यों? क्योंकि इनके अंदर प्रोटोप्लाज्म नहीं होता है। तो ये भी क्वेश्चन याद रख लीजिए। अब आपको ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि स्क्लेरेन्काइमेटस सेल जो है वो डेड है, और ये क्यों डेड है? क्योंकि प्रोटोप्लाज्म इनके अंदर नहीं होता। देखिए इस क्लास में ऐसा नहीं कि आप क्वेश्चन नहीं पूछ सकते, ये बहुत ही अच्छी, आपकी, मैं आपको बहुत ही अच्छा योग्य बच्चा मानूँगी अगर आप जो ऑप्शंस हम दे रहे हैं, क्वेश्चन दे रहे हैं, उधर से आपके दिमाग में कुछ भी पूछेगा ना, एकदम क्वेश्चन को स्ट्राइक। देखिए आप, मैं आपको ये बात बहुत फ्रेंकली बोलती हूँ, 2018 से लेके मैं आज तक की बात बोल रही हूँ, यहाँ पे मैं साइंस के लिए ही स्पेसिफिकली बोल रही हूँ, जीके में इतने क्वेश्चन उत्पन्न होते भी नहीं है। इब्राहिम लोदी ने बाबर को हराया, बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया, तो बेसिक फैक्ट्स हैं, ठीक है, वो आपका थ्योरेटिकल पार्ट है। साइंस एक ऐसी चीज है जब कोई बच्चा किसी टॉपिक में घुमा के चीजें पूछता है या उसको लगता है अच्छा ऐसा क्यों वाला पार्ट आता है ना, क्यों नहीं हो रहा, स्क्लेरेन्काइमा डिवाइड क्यों नहीं कर रहा, ऐसा बच्चा 2018 से लेके 2024 तक मुझे बहुत ही कम मिले हैं, एक आधी मिला होगा इनफैक्ट जो मुझसे क्वेश्चन पूछता है, है ना। तो ऐसे बच्चे चलिए क्या करें, हार्ट बनाते हैं प्लांट को, लेकिन क्यों डिवाइड नहीं कर रहा है ये भी तो पूछना चाहिए ना, क्यों डिवाइड क्यों नहीं कर रहे हैं? तो याद रखिए प्रोटोप्लाज्म उसमें मौजूद नहीं होता है। निम्नलिखित में से कौन सा सरल स्थायी उत-, सरल स्थायी ऊतक नहीं है? तो जब सिंपल परमानेंट टिश्यू बोला तो हमें पता है कि परमानेंट यानी कि स्थायी जो है उनके दो प्रकार हैं, एक है सिंपल यानी कि सरल, एक है जटिल यानी कि कॉम्प्लेक्स। सिंपल कौन है? पीसीएस, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा। और देखो पीसीएस निकालना मुश्किल है, जाइलम और फ्लोएम, जाइलम और फ्लोएम, एक्सपी जो है ये आपका थोड़ा सा मुश्किल है, यानी कि जटिल करके यहाँ पे याद रखिए। तो इनमें से सिंपल परमानेंट टिश्यू जाइलम नहीं है, बाकी तीनों जो है वो सिंपल है, ठीक है, याद रखिए। ये आपके जाइलम जो है वो इस तरीके से पानी को ट्रांसपोर्ट करता है और फ्लोएम हमेशा नीचे, लेकिन फ्लोएम ऊपर भी जा सकता है, जाइलम नीचे नहीं आ सकता। Ascent of sap. Intercalary meristem कहाँ पे पाई जाती है? इंटरकैलरी मेरिस्टेम जो है वो कहाँ पे पाई जाती है? Intercalary meristem are present in, intercalary meristem किस जगह पे मौजूद होती हैं, बस इतना बताना है, बहुत ही सिंपल है। इंटरकैलरी कर क्या रही होंगी? इंटरकैलरी मेरिस्टेम एक्चुअली में कर क्या रही होती हैं? तो याद रखना है इंटरकैलरी मेरिस्टेम एक्चुअली में आपका जितना भी ये पार्ट है, यानी कि जितनी भी आपकी, अ, जो, अ, टिप्स पे तो नहीं, ग्रोइंग टिप्स पे नहीं, ग्रोइंग रूट्स पे नहीं, at the base of leaf, ठीक है, at the base of leaf. Intercalary कहाँ पे मौजूद होती है? At the base of leaf. यहाँ पे सी याद रखिए, इंटरकैलरी मेरिस्टेम। अगर आप ए और बी चूज कर रहे हो तो ए और बी दोनों पे एपिकल मेरिस्टेम होता है। क्या होता है? एपिकल, शीर्ष जिसे कहते हैं ना, शीर्ष विभाजी होता है। यहाँ पे ए और बी पे एपिकल होता है। सी जो है वो यहाँ पे, सी जो है वो क्या होगा आपका बेस ऑफ लीव्स कहा जाता है, इंटरकैलरी, ठीक है। इनमें से कौन सा tissue pair constitute a vascular bundle, संवहनी ऊतक का निर्माण कर रहे हैं? ग्रुप डी का क्वेश्चन है। वस्कुलर बंडल मैंने आपको बता दिए, जाइलम और फ्लोएम। यहाँ पे जाइलम अंदर होता है और फ्लोएम बाहर की तरफ होता है, ये भी याद रखिएगा। These are three type of simple permanent tissue. बताइए इसका आंसर आप बताइए। कोई बात नहीं, लीव्स ही लगा था ना। There are three types of simple permanent tissue. There are three types of simple permanent tissue. हमारे पास सिंपल परमानेंट टिश्यू जो है वो तीन प्रकार के हैं। ऑप्शन आपके सामने कौन कौन से हैं जरा बता दीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहले पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, अपने को वही ढूंढना है। Parenchyma, collenchyma, sclerenchyma, C option ठीक है।
सी पे आ जाइए और तीनों को देखें, इसमें आपको देखो इंटरसेलुलर स्पेस नजर आ रहा है, ये रेगुलर है। स्क्लेरेन्काइमा डेड है, तो देखो एकदम टफ बने हुए हैं यहाँ पे। और जो क्लोरेनकाइमा होते हैं वो आपके, या कॉलेनकाइमा जो होते हैं ये इरेगुलर सेल्स कहे जाते हैं। Dash cells are loosely packed to provide large intercellular space. फिर वही क्वेश्चन है, पैरेन्काइमा के अंदर लार्ज इंटरसेलुलर स्पेस मौजूद होता है। For more intercellular proliferation cells are structured sparsely. किसके घुमा के वही क्वेश्चन पूछा हुआ है, 17 सितंबर को भी और 28 दिसंबर, 28 नवंबर को भी, है ना, दोनों शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछा गया है। There are mainly two types of plant tissue. Plant tissue दो ही प्रकार के होते हैं जो हम पढ़ रहे हैं, एक होते हैं मेरिस्टेमेटिक और एक परमानेंट, ठीक है, मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट। परमानेंट के दो प्रकार हो जाते हैं, एक सिंपल और एक कॉम्प्लेक्स, ठीक है। परमानेंट के फिर दो प्रकार हैं और परमानेंट का कॉम्प्लेक्स और सिंपल। ऐसी मेरिस्टेमेटिक के तीन प्रकार हैं, इसके परमानेंट के दो प्रकार हो गए, सिंपल के फिर तीन प्रकार होते हैं, कॉम्प्लेक्स के फिर दो प्रकार होते हैं। तो ये पूरा चार्ट आपको एज इट इज समझना चाहिए। The outer protective layer of tree is known as, पौधे की सबसे बाहर की जो सुरक्षात्मक परत होती है उसको क्या बोलते हैं? बार्क। क्या बोलते हैं? बार्क यानी कि छाल। Which tissue forms coconut husk, ये बताओ, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपको इस चैप्टर से दोबारा रिपीट भी करेगा, मतलब आगे जो एग्जाम्स है रेलवे के उनमें ये क्वेश्चन आएँगे और जो क्वेश्चन आपके मैं करा रही हूँ सारे के सारे इस एमसीक्यू सेशन के अंदर, ये सब इंपॉर्टेंट है। एज इट इज ये क्वेश्चन जो है ना <clears throat> वो आपको पूछे जाएँगे, ठीक है, ये थोड़ा सा याद रखना है यहाँ पे। तो याद रखिए नारियल की भूसी कौन सा ऊतक बनाता है? स्क्लेरेन्काइमा। तो जितनी भी मजबूत चीजें बनानी है, है ना, स्ट्रॉन्ग चीजें बनानी है, मजबूती प्रदान करनी है, वो स्क्लेरेन्काइमा करने लग रहा है, ठीक है। Which tissue help in transport of material from the photosynthesis part of tissues, है ना, प्लांट्स। कौन सा ऊतक पौधों के प्रकाश संश्लेषक भागों से पदार्थ के परिवहन में सहायता करता है? लास्ट क्वेश्चन है मेरे ख्याल ये, which tissue help in transport of material from photosynthetic part of the plant. तो फोटोसिंथेसिस किया, खाना तैयार किया, खाना कौन ट्रांसपोर्ट करेगा? फ्लोएम। चार पार्ट्स में डिवाइडेड है ना। सीव कंपेनियन वेसल्स जो है वो जाइलम में होते हैं। The permanent tissue that provide flexibility in the plant, बताओ, ये आप बताओ। पैरेन्काइमा पैकेजिंग, स्क्लेरेन्काइमा स्ट्रेंथ, दृढ़ता, मजबूती, और कॉलेनकाइमा क्या करने लग रहा है? कॉलेनकाइमा आपका यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी दे रहा है। और ये क्वेश्चन देखो आप मल्टीपल टाइम, 24 अक्टूबर, ठीक है, 17 सितंबर, 12 अक्टूबर, तीन शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछा गया है। फ्लेक्सिबिलिटी प्लांट को कौन दे रहा है यहाँ पे? कॉलेनकाइमा। स्क्लेरेन्काइमा दृढ़ता, दृढ़ता, स्ट्रेंथ। एरेनकाइमा जो पानी के पौधे होते हैं उनमें होता है ताकि उनको बयोन्सी दे, तैरने में मदद करता है। पैरेन्काइमा पैक करने का काम करता है, पैकेजिंग का काम कर रहा है, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन कंप्लीट। अब आप शांति से और एक सुकून के साथ दोनों चैप्टर्स पढ़ लीजिए। मेरे लेवल पे ये दोनों चैप्टर्स आप लोगों के लिए कंप्लीट हो चुके हैं, animal tissue भी और plant tissue भी। तो tissues वाला चैप्टर है ना, वो आप लोगों के लिए कम यहाँ पे पूरा है। आ, नया नोटिफिकेशन अभी मुझे दिख नहीं रहा है, कहीं पे भी नहीं दिख रहा है। अगर आपके लेवल पे कहीं पे भी न्यू नोटिफिकेशन आरपीएफ का दिख रहा हो तो मुझे ज़रूर से बताइएगा, क्योंकि 9000 सीटें हैं ऐसा मैंने सुना है। पहले वाले में तो 4600 ही सीट थी ना, लेकिन अब वाले में जो है वो आपकी कितनी है, अब वाले में शायद 9000 सीटें जो है ना वो दे रखी हैं, जहां तक मुझे पता है। अब बाकी तो 2024 का सब इंस्पेक्टर की ही वैकेंसी है भाई साहब, 2250 सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी है। ये जो नया नोटिफिकेशन आया है इसमें आपके जो वैकेंसीज हैं वो कितनी दी हुई हैं इन्होंने, अभी भी तो फेक ही दिख रहा है यार ये मुझे तो। चलो कोशिश करेंगे। अभी कितनी वैकेंसीज निकाली हैं इन्होंने, अभी वैकेंसीज कितना है, अभी भी कहीं पे नहीं दिख रहा है। ये जो नया नोटिफिकेशन है ना भाई, वो भी अभी तक आपका कहीं पे विजिबल नहीं है, कोई विजिबल नहीं है। 16 पेज पे या कहीं पे भी है ये। एज पर अगर ये नोटिफिकेशन आ चुका होता तो किसी ना किसी रेलवे साइट पे या कहीं पे आ चुका होता, ठीक है। लेकिन अभी तक ये कहीं पे भी विजिबल नहीं है, नोटिफिकेशन कहीं पे दिख नहीं रहा है। तो याद रखिए छियालीस सौ ही आ रहा है भाई। रेल, मैं आपको फिर बता देती हूँ, रेलवे ने छियालीस सौ वाली जो वैकेंसी है उसके लिए क्या किया था, उसके लिए साफ लिखा था कि वो फेक है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है वो आ चुका है, तो आप मुझे एक बार टेलीग्राम पे भेजने का थोड़ा कष्ट करिएगा, देखते हैं आया कि नहीं आया। लेकिन अगर आया होता तो रेलवे ने खुद ने इसको जो है वो फिक्स किया होता यहाँ पे, ठीक है, रेलवे ने खुद से किया होता। छियालीस सौ वाली जो वैकेंसी है उसको रेलवे ने मना किया था। अब बाकी ये है कि जब तक पुष्टि पुष्टि नहीं हो जाती है खबर की तब तक वीडियो करने का कोई फायदा नहीं है। बाकी कुछ लोग को तो वीडियो किसी भी बात पे करना होता है तो let them do, उन्हें पता है एंगेज करना है बच्चों को कैसे भी कैसे भी करके ना बच्चों को एंगेज करना है, चाहे न्यूज़ गलत ही क्यों ना हो, तो फिर वो तो कोई दिक्कत ही नहीं है। जब ये नोटिफिकेशन आया था आरपीएफ का पहले, तो मेरे ख्याल यूट्यूब के जितने भी टीचर हैं सबने यही बोला था ना, आ गया आ गया आ गया। मुझे लगता है मेरे अलावा किसी ने नहीं बोला था कि ये फेक है, जबकि मैंने जो शॉर्ट्स डाले थे सबसे पहले नोटिफिकेशन आती उसमें भी मैंने ये कहा था कि मुझे जो लग रहा है वो ये फेक नोटिफिकेशन है, ठीक है। मेरा थंबनेल भी फेक के ऊपर ही था, लेकिन किसी ने नहीं बोला था कि फेक है। तो अरे वाह आगे आप भाई डेट तो देख लो। अब दोबारा भी आई डाउट कि जो है ना वो आएगा। अब कल आपका जो टॉपिक है वो आठ बजे होने वाला है और कल की क्लास आपकी स्पेशल होने वाली है। कल आप कोई पचास साठ सौ क्वेश्चन नहीं कर रहे हो, कल आप टू हंड्रेड क्वेश्चन कर रहे हो, और वो भी पीरियोडिक टेबल की थ्योरी के साथ, ठीक है। तो थ्योरी के साथ करोगे, दो सौ क्वेश्चन करोगे तो यहाँ पे अच्छे से टाइम भी लगेगा। तो कल आप थोड़ा सा टाइम अपना बचा के रखना, दिन में थोड़ा सा सो लेना ताकि दो तीन घंटे जो है ना वो आप जग पाओ और चीजें रिवाइज कर पाओ। सो पहले आप कल आओ, कल जो है वो हम periodic table of elements complete करने लग रहे हैं चार घंटे, और उसके बाद आप संडे को इसको रिवाइज करने वाले हो, तो मैं संडे को नहीं कराऊँगी कुछ भी, संडे को आपको छुट्टी दूँगी, लेकिन आपको ये जरूर करना है, ठीक है, ये जरूर करना है। और दूसरा, अगर इसका थ्योरी मुझे लगेगा कि आपको कोई ऐसा थ्योरी है जो नहीं समझ आया वो मैं आप लोगों के लिए करा लूँगी, ठीक है। ये चीज जो है ना वो यहाँ पे ये पूरा पार्ट जो है वो आपको हेल्प भी करेगा। साथ में फाउंडेशन बैच जो साइंस का है वहां पे मैं पूरी थ्योरी आपकी ऑलरेडी कराने लग रही हूँ, पूरी साइंस की। केमिस्ट्री का हम कर रहे हैं अभी, फिर बायो और फिजिक्स, टोटल मिला के आपके पास चवालीस चैप्टर हैं जिनकी थ्योरी आपको करनी होती है, ठीक है। फोर्टी फोर चैप्टर्स हैं जिनकी थ्योरी आप करते हो, वो सारा एक बार आप रिवाइज कर लीजिए। और रेलवे का अगर कहीं पे भी कोई भी प्रॉपर सही नोटिफिकेशन आएगा तो वो मैं कर दूँगी। अभी के लिए कोई नोटिफिकेशन एम्प्लॉयमेंट न्यूज में नजर नहीं आ रहा है, ठीक है। आया होता तो कहीं ना कहीं दिख जाता, और मैं तो ये चाहती हूँ जल्दी से आए और अच्छी खासी वैकेंसी लेके आए ताकि बच्चों को यहाँ पे आ, करना था, ठीक है, अच्छे से कवर करा जा सकता है। चलिए ठीक है, कल 200 question for the periodic table आप इनवाइट कर लीजिए, ग्रुप्स जो है उसमें भी क्लास का लिंक शेयर कर दीजिए। ऑलरेडी कल वाली क्लास लग चुकी है तो आप वहां पे भी जाके उसमें सब्सक्राइब करके या नोटिफाई क्लास का जो नोटिफिकेशन होता है उसमें नोटिफाई करने का एक बटन आता है, उसको दबा दो तो आपको क्लास अपने आप ही वहां पे नजर आ जाएगी, ठीक है। चलिए पीडीएफ आपको इस क्लास की मिल जाएगी, एनिमल टिश्यू और plant tissue दोनों एक साथ पढ़ लीजिएगा और फिर कल मेरे पास आइएगा। Thank you so much.